फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे paracetamol tablet के बारे में। तो इसको सभी जानते हैं, इसको बुखार में यूज किया जाता है और इसका क्या-क्या यूज होता है हम जानेंगे इस वीडियो में। कई बातें हम जानेंगे इस वीडियो में जो कि आपको पता नहीं होता है paracetamol tablet के बारे में। तो सबसे पहले जानेंगे इस टैबलेट को बुखार के अलावा और कौन-कौन सी बीमारी में दिया जाता है उसके बारे में, और जानेंगे इसका डोज क्या होता है, साइड इफेक्ट क्या होता है, कंट्रा इंडिकेशन क्या होता है, डिटेल्स से जानेंगे। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें चैनल को और बेल आइकन दबा दें इसी तरह के मेडिसिन रिलेटेड जानकारी पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस, paracetamol एक N S A I D group की मेडिसिन होता है जिसे कि जानते हैं non steroidal anti inflammatory drugs के नाम से। यह है एंटीपायरेटिक, analgesic तथा माइल्ड एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स होता है। इस टैबलेट को दिया जाता है किसी व्यक्ति को अगर बुखार हो रहा है, फीवर हो रहा है तो दिया जाता है, या किसी व्यक्ति को दर्द हो रहा है, बॉडी में पेन हो रहा है, या किसी प्रकार का चोट लग गया उसका दर्द हो रहा है तो भी दिया जाता है। और किसी व्यक्ति को किसी प्रकार का सूजन हो गया हो, मतलब कि चोट लगने की वजह से सूजन हो गया हो या और किसी कारण से सूजन हो गया हो तो उसको भी थोड़ा बहुत ठीक करता है यह paracetamol tablet. नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इस टैबलेट के स्ट्रेंथ के बारे में। तो यह 125 mg में रहता है, 250 mg में रहता है, three fifty M, three twenty five M G में रहता है, 500 mg में रहता है, 650 mg में रहता है और 1 ग्राम में भी रहता है। तो हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं ब्रांड नेम के बारे में जिससे कि आप खरीद सकते हैं। तो आप dolo 650 नाम से खरीद सकते हैं या pacimol सिक्स, 650 नाम से खरीद सकते हैं और Paracip टैबलेट, तो इन नाम से आप ये खरीद सकते हैं इस टैबलेट को। यह इसका पॉपुलर ब्रांड नेम होता है, बहुत ही अच्छा काम करता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इस टैबलेट के यूज के बारे में। इसका यूज क्या होता है डिटेल से जानेंगे। बुखार के अलावा इसका और क्या-क्या यूज होता है जानेंगे। तो इसको तो कॉमन लिया जाता है, सबको पता ही होगा, बुखार में फीवर में लिया जाता है। इसके अलावा और क्या लिया जा, कौन-कौन सी बीमारी में यूज किया जाता है जानेंगे। तो किसी भी तरकार, प्रकार का बुखार होने से यह टैबलेट को आप दे सकते हैं। किसी भी प्रकार का, ए टू जेड किसी भी प्रकार का बुखार होने से आप दे सकते हैं इस टैबलेट को। तो इसको यूज किया जाता है किसी व्यक्ति को अगर सिर में दर्द हो रहा हो या उसको किसी प्रकार का चोट लग गया हो या बॉडी में पेन हो रहा हो या किसी व्यक्ति का छोटा-मोटा सर्जरी हुआ हो या एक्सीडेंट होकर चोट लग गया, मतलब कि किसी भी प्रकार का जो बॉडी पेन होता है उसमें भी आप paracetamol tablet को यूज कर सकते हैं। और इसको यूज किया जाता है किसी व्यक्ति को अगर चोट लगने के वजह से उस जगह पे स्वेलिंग हो गया है, मतलब कि उस जगह पे सूजन आ गया है तो उसको भी ठीक करता है। मतलब कि किसी व्यक्ति का अगर सूजन आ गया है, स्वेलिंग हो गया है तो उसको भी paracetamol tablet ठीक करता है। जैसे कि कोई व्यक्ति कहाँ से गिर गया, उसके सिर में चोट लग गया, उसके वजह से उस जगह पे फूल गया है, मतलब कि स्वेलिंग हो गया है और उसको पेन भी हो रहा है, तो वो जो स्वेलिंग हुआ है उसको भी ठीक करेगा और जो बॉडी में पेन हो रहा है उसको भी ठीक करेगा। मतलब इसको आप बुखार में यूज कर सकते हैं, बॉडी पेन में यूज कर सकते हैं और सूजन को ठीक करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। तो इन सभी प्रकार के प्रॉब्लम में यह टैबलेट को यूज किया जाता है और यह बहुत ही अच्छा काम करता है। आप भी यूज किए होंगे, लेकिन आपको ये चीज़ें पता नहीं होगा कि दर्द में या सूजन में भी इसको यूज किया जाता है बोल के। तो यह था इसका यूज। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो यह तो बहुत ही अच्छा मेडिसिन होता है, जनरली इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा जाता है, लेकिन कई कई बार देखा जाता है। तो कॉमन साइड इफ़ेक्ट जान लेते हैं। तो किसी व्यक्ति को अगर साइड इफ़ेक्ट हुआ तो उसके पेट में बहुत ज़्यादा गैस हो सकता है, पेट में अपसेट हो सकता है, या पेट दर्द कर सकता है, या नोजिया वोमिटिंग हो सकता है, या उसको इचिंग हो सकता है, मतलब कि स्किन रैशेस, स्किन में इचिंग हो सकता है। और कई बार व्यक्ति को एडिमा भी हो सकता है, मतलब कि चेहरे पे, हाथ पे, पैर पे सूजन आ सकता है। तो यह इसका कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। तो जनरली तो कुछ साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा जाता है। तो कोई साइड इफ़ेक्ट आपको दिखाई देने से आप मेडिसिन यूज करना बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर से दिखाएं। तो नेक्स्ट हम वीडियो के लास्ट में बात कर लेते हैं इस टैबलेट के डोज के बारे में, इसको कैसे दिया जाता है उसके बारे में जान लेते हैं। तो इसको दिया जाता है दिन में दो बार, यह एडल्ट डोज होता है। इसको दिन में आप दो बार दे सकते हैं, या किसी व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा बुखार आ रहा है तो दिन में तीन बार भी दे सकते हैं। किसी व्यक्ति को दर्द हो रहा है या सूजन हुआ है तो दिन में आप दो दो बार दे सकते हैं। और किसी व्यक्ति को बुखार आ रहा है, बहुत तेज़ बुखार आ रहा है तो दिन में तीन बार भी दे सकते हैं। और इस टैबलेट को खाना खाने के बाद आप देंगे, ठीक है। तो इसमें पंद्रह टैबलेट रहता है और यह आपको तीस रुपया में मिल जाएगा, मतलब कि एक टैबलेट को दो रुपया पड़ता है, बहुत ही सस्ता टैबलेट होता है। तो फ्रेंड्स, यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक कर, सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching.